नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं अंकिता मिश्रा। श्रद्धा वालकर के केस का जिक्र करते हैं। आज 7 फरवरी है और आज के ही दिन श्रद्धा वालकर के केस में सुनवाई की जाएगी। साकेत कोर्ट में इसकी सुनवाई होगी और देखना होगा कि अब आफताब पर क्या फैसला होता है। वहीं अगर सबूतों की बात करें तो बीते शुक्रवार को पुलिस ने कुछ सबूतों को जुटाया जो इस बार कोर्ट में पेश किया जाएगा। इन सबूतों में कुछ आ, धारदार हथियार हो सकते हैं या फिर श्रद्धा के कुछ टुकड़े हो सकते हैं, ऐसी संभावनाएं जताई जा रही हैं। क्या कुछ हुआ बीते शुक्रवार को, इस रिपोर्ट में जानते हैं। आपको बता दें कि बीते शुक्रवार को गुरुग्राम के DLF phase 2 में सीवंत कंपनी के पास आसपास की झाड़ियों में delhi police ने छानबीन की। इस कंपनी में आफताब पूनावाला काम करता था, इसीलिए पुलिस को ये अंदेशा था कि हो सकता है कि श्रद्धा वालकर के कुछ टुकड़े, हथियार या श्रद्धा का फोन आफताब ने यहां पर फेंक दिया होगा। इसी सिलसिले में छानबीन करने के लिए जब पुलिस वहां पहुंचे तो पुलिस को कुछ सबूत हाथ लगे। पुलिस ने कुछ सबूतों को जब्त किया है जिसमें ये संभावनाएं जताई जा रही हैं। सूत्रों के हिसाब से बताया जा रहा है कि पुलिस के पास एक भारी पॉलिथीन बैग है, यानी कि उस जंगल से पुलिस ने भारी पॉलिथीन बैग को बरामद किया है। हालांकि उस पॉलिथीन बैग में क्या है अभी तक इसकी पुष्टि नहीं की जा रही है, मगर आज यानी कि 7 फरवरी को जब आफताब की सुनवाई होगी तो हो सकता है कि गुरुग्राम से मिले इन सबूतों को भी इस कोर्ट में दिखाया जाए और इस पर दलीलें दी जाए। फिलहाल आपको बता दें कि 13 शव के टुकड़ों को ही बरामद किया गया है। आफताब के इस वारदात ने जिस तरीके से अंजाम दिया उसमें केवल 13 ही अभी टुकड़ों को बरामद किया गया है। आगे आने वाले दिनों में कैसे ये सुनवाई आगे बढ़ती है या फिर न्यायिक हिरासत फिर से एक बार बढ़ा दी जाती है आफताब की, ये देखना होगा काफ़ी दिलचस्प। फिलहाल फिलहाल इस रिपोर्ट पर इतना ही। देखते रहे next9life।